शराब बंदी को लागू करने के लिए इस सभी तरह के प्रयास इधार कर रहा है पुलिस और उत्पाद दोनों मिलकर के इसमें लगातार कारवाई कर रहा है जो दियार आक्षेत्र जहां पर की बहुत ही अध्य दिक मात्रा में शराब बनाई जाती थी हो अल्मोस्त वहां पर सब जगा शांत हो गया है तूरा अक्षेत्र जहाओ अच्छे से गड्रोल में है शराब बंदी को लागू करने के लिए जितने भी प्रयास की जासे हैं लोग अर तरस से प्रयास कर रहे हैं अब तक कितने शराब करोबारियों के चेन को तोड़ने का काम किया जाएगा अब तक कितने शराब करोबारियों के चेन को तोड़ने में सपरता हैं देखे शराब बंदी को लागू करने के लिए सभी तरह के प्रयास विभाद कर रहा है पुलिस और उत्पात दोनों मिल करके इसमें लगातार कारवाई कर रहा है आप लोग देख रहे हैं कि बहुत से बड़े-बड़े माफिया जो हरियाना या बंगाल या पंजाब या दिल से उपरेट कर रहे थे उन सबको अरेस्ट करके लाया गया है इस वर्ष स्पेशली इस दोजार वर्ष दोजार बाइस में तो यह संक्या बहुत बढ़ गई है जिनको बाहर से जिला की पुलिस जाती है बहार से और वहां की पुलिस से सहयोग लेती है उन राजी की पुलिस के mechanism सब लोग अपना रहे जो checkpost हमने इतने सारे खोल दिया 65 check post लोगों ने खोल दिया है 66 पूरे रहाचे में वहां पर हम लोग deploy कर रहा है लोगों को पूरा ताकि उसको man किया जाए अच्छे से अब लोग Handle scanner दे रहा है जो scanner आते हैं बहुत है हाई क्वालिटी के जो कि बिना चीजों को खुले हुए वो अंदर क्या सामगरी है उसको अइंटिफाइड कर सकता है ऐसी सामगरियों को वो हम लोग डिप्ला कर रहे हैं जिसके जिससे चलते आप देख रहे हैं कि अरेस्टिंग की संख्या बड़ी है जो दियाराक्षेत्र जहां पर की बहुत ही अत्यतिक मात्रा में शराब बनाई जाती थी वो अल्मोस्ट वहां पर सब जगह शांत हो गया पूराक्षेत्र जो ह साथ साथ काम करते हैं कॉल सेंटर में जो पहले शिकायद आती थी शाट सटर असी प्रति दिन वह बढ़े करके चासों के आस पास प्रति दिन रहती हैं और उन पर कारवाई हो रही है और उसमें उसमें भी अच्छी सभलता मिलते जाए तो इत्पाव विभाग हर तरस से ज 16,825 अभ्योगतों की रफ्तारी की गई है एक लाख लीटर के ऊपर शराब बरामत की गई है और पांच्छो साथ वहनों को इस प्रेट में जाफ्त किया गया है अगर हम और पिछले पूरे माह का जो था मैं लग आपको पिछला वी सी पर प्रस्वान जो नहीं उपाया था पर सम लीजन उसका ब्रीफियू हाकवाला की मिल चुका है बट उस एक दस से लेकर 31 दस के बीच में कुल एक लाख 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 चापे मारी की गई थी जिसमें 18,000 अभ्योग दर्ज किये गए थे और 38,000 अभ्योगतों को एक मा में गिरफतार किया गया था और इसी दौरान जो है कि तीन लाग दीजर लीटर शराफ बरामत की गई थी और तेरा सो के असपास वाण नेक 1535 वाण जब्त किये गए थे आप लोगो जो हमारा प्रतिदिन अरेस्टिंग का जो फिगर वह आपको दे देंगे जो हमारा प्रतिदिन अरेस्टिंग का फिगर है इस माह में नवंबर माह में 680 के उपर में जो पहले हमारा प्रतिदिन चालीस था प्रतिदिन बढ़े करके 200-400 अभी हम लोग 700 के आसपास पहुंच गया है प्रतिदिन अरेस्टि का फिगर मां इस दोनों का मिला लेंगे तो करीब 1400 के आसपास हो जागा इस दौर अभी तक जो है ट्राइल जो शुरू है उसकी संख्या एक लाग 36,000 है और अभी तक जो पूर्ण हुए है उस ट्राइल की संख्या 2,687 है और 2,561 व्यक्तियों को सजा दी लिए है इसमें 5 साल, 7 साल, 12 साल ऐसे भी व्यक्तियों की संख्या अधिक है पिछले चार केस के 94 परसंट में कंविक्शन हुआ है जो खुल वहन अर्थदन लगा कर छोड़े गए है उसकी संख्या 3,699 है और उससे 22 करोड 23 लाख रुपय की राजशी भी राजशी रुप में राप्त हुई है हाँ अभी जो नवंबर माह में हमारी जो पतिदिन उसक गिरफतारी ह है वह 751 751 जो हम लोग जैनुवरी में 40 थे प्रति दिन वह अब हम लोग प्रति दिन 751 751 पर है करत डाल गया था राजशी हमों प्राप्त हुटरा है हमारा टार्गेट है 5500 करोड वर्ष का उसके विरुद हम लोगों ने 3869 करोड का राजशी प्राप्त कर लिया है जो वा चत्र है तो अगर हम लोग इस तरह अगर काम चलता रहा तो हम लोग वार्षिक लक्ष को आराम से पार करेंगा उससे बहुत आले जाएंगे कॉल सेंटर है 14544 जिस पर निबंदन से समंझते अगर को शिकायत हो तो अपनी तर्ष शिकायत करा सकता हुए कुछ विद्ध करना यह लोकल पक्राइब यहांन नहीं आ रही है गरें से एपनी पड़ पकड़ा यह पहले है पगड़ा यह तो उसके फोन से मुबाइल से उसके बैंक के अकउंट से पता चलता है कि पैसा कहा से है फिर वो एक ट्रैक करते है बड़ा कॉंप्लिक बहुत की लोग रूट करते हैं चीजी अलग बिखा एंट ए अगला तरीक इसे लोगों को भी हम लगी अपनी नमत्तो आप दो इसे खानल रेंग है लुए नमस्ती ब्रढाम मैं हूँ आपकी अपनी आख्षरा सिंग और बहुत खुशी की बात है मुझे कहते वे वेलमेटिक हेल्थ केर प्राइवेट लिमिटेट के फ्लाक्शिप ब्रांड जैसे वेल एक ओर्थो ओयल आश्वेल रस शेव वेल क्रीम एन शेव वेल लोशन की लाउंचिंग होटल मौर्या में 16 नवंबर को हो रही है मैं किसी कारण वश आप लोगों के बीच नहीं आ पा रही हूँ परन्तु मैं जल्द ही आपके बीच आओंगी मेरे तरफ से कंपनी के चेर्मैन मिस्टर मुस्तफा हुसेन जी को धेर सारी शुबकामनाएं और यही आशा करती हूँ कि ये कंपनी दिन दुगनी राज चौगनी तरक्की करे बेस्ट आफ लाग थैंक यू